डॉक्टर Raman Singh के लिए ये तीसरा चुनाव कितना चुनौतियों भरा है और किस तरह के मुद्दे और काम जनता के सामने Raman Singh और अपनी सरकार के लेकर वो जाने वाले हैं।
मुझे लगता है कि मुद्दे इस चुनाव में जो हम 2013 के चुनाव में जा रहे हैं, पहले दो विषय बड़े स्पष्ट हमने कहा जनता को कि 2008 में जो घोषणा पत्र हमने जारी किया था उसको अक्षरशः एक एक लाइन उसका क्रियान्वयन किया है और नए घोषणा पत्र के साथ हम इस चुनाव में जब जाएंगे तो उसका भी हम शत प्रतिशत घोषणा का क्रियान्वयन करेंगे।
शिक्षा कर्मियों में जो एक असंतोष था वो बढ़ चढ़कर सामने दिखाई दिया। लगातार प्रदेश में उसके खिलाफ आंदोलन रहा है, प्रदर्शन रहा है, तो एक बड़ी संख्या में शिक्षाकर्मी नाखुश है।
एक लाख चालीस हजार शिक्षाकर्मी हिंदुस्तान में अकेला छत्तीसगढ़ होगा जो इस समस्या के समाधान की ओर आगे बढ़ा है। उनकी मांग थी, उनकी मांग का समाधान किया और समान वेतनमान की बात जो उन्होंने की थी, छत्तीसगढ़ ने इसकी अगुवाई की पूरे देश में और जितना अच्छा वेतनमान छत्तीसगढ़ दे रहा है, हिंदुस्तान में किसी राज्यों में इस प्रकार के वेतनमान नहीं दिए गए।
सार्वजनिक वितरण प्रणाली को काफी बेहतर किया, आपका लगातार ये दावा रहा है और केंद्र की खाद्य सुरक्षा कानून से पहले आपने अपने राज्य में लागू किया, लेकिन हमने जो देखा कि बस्तर के तमाम ऐसे जिले दिखे और कांकेर में अगर आप पंद्रह किलोमीटर से अंदर चले जाएं तो ये व्यवस्था उतनी चमकती हुई नहीं दिखाई दे रही है।
जिस पीडीएस को कहा जाता है कि थर्टी परसेंट लीकेज होता है, यहाँ पे करप्शन होता है, आज छत्तीसगढ़ में मैं इस बात को कह सकता हूँ कि बयालीस लाख परिवारों में से बयालीस परिवार भी शिकायत नहीं करता कि उसे चावल नहीं मिला, समय पे नहीं मिला।
डॉक्टर साहब, आप मानते हैं कि ये सुरक्षा का मामला नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर इशू नहीं है नक्सलवाद, बल्कि आर्थिक और सामाजिक मुद्दा है जिसको जिसको समेटने के लिए, जिसको सुलझाने के लिए विकास की बहुत ज्यादा जरूरत है और उसमें कहीं छत्तीसगढ़ सरकार भी कहीं ना कहीं नाकाम रही है कि दस साल का एक लंबा समय होता है, अगर आप तब भी ना इसमें कुछ कमी कर पाए।
Local law and order problem तो है नहीं, ये देश की आंतरिक सुरक्षा में सबसे बड़ा खतरा है। देश की सबसे बड़ी चुनौती यदि है तो आज नक्सल हिंसा है। सात राज्यों में इसका प्रभाव फैल गया है और हम प्रेशर डालते हैं तो दूसरे राज्यों में इनका प्रभाव भाग जाते हैं। यहाँ दबाव बनता है तो उड़ीसा में चले जाएंगे, आंध्रा से बॉर्डर लगा है वहाँ चले जाएंगे, महाराष्ट्र चले जाएंगे, झारखंड। जब तक मैंने पहले भी प्रधानमंत्री जी से और जिनसे मेरी चर्चा होती है, समन्वित कार्य योजना बनाकर इसका क्रियान्वयन और दूसरी तरफ डेवलपमेंट, डेवलपमेंट में छत्तीसगढ़ पीछे नहीं है।
युवा बड़ा असंतुष्ट है आपके यहाँ, उनको लगता है कि इस बार के घोषणा पत्र में उसके लिए जरूर सरकार कुछ करने जा रही है।
नहीं, यूथ के लिए हमने घोषणा पत्र में तो जो हम करेंगे, पर अभी यूथ के लिए हमने कौशल उन्नयन के लिए सबसे ज़्यादा हमने इस पाँच साल की अवधि में जितने आईटीआई, जितने पॉलिटेक्निक, जितने medical college, engineering college, nursing institute और कौशल उन्नयन के लिए हमने बेहतर सत्ताईस जिलों में कार्य योजना बना के काम शुरू किया है। स्किल अपग्रेडेशन में हजारों नवयुवक जुड़े हुए हैं। कॉलेज के बच्चों के लिए टैबलेट, लैपटॉप जैसी योजनाएं शुरू की हैं, जिससे वो बड़े उत्साहित हैं। और रोजगार के अवसर छत्तीसगढ़ में जितने हैं, हिंदुस्तान का अकेला राज्य छत्तीसगढ़ है जो सबसे कम बेरोजगार, सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला इस राज्य पहला।
क्या आपको लगता है नक्सलवाद इस चुनाव में एक बड़ा मुद्दा बन जाएगा जिसके असर आठ दिसंबर को दिखाई देंगे?
नक्सलवाद का इशू हर चुनाव में यहाँ रहता है, 2003 में भी, 2008 में भी, 2013 में भी। और यही मुद्दा है जो भारतीय जनता पार्टी को अपनी स्पष्ट नीति, स्पष्ट सोच और नक्सलियों के खिलाफ जो हम लगातार कार्रवाई करते रहे, यही एक बड़ा भरोसा है जिसकी वजह से भारतीय जनता पार्टी को उनका वोट मिलता है।
तो ये थे डॉक्टर Raman Singh, जिनका मानना है कि छत्तीसगढ़ के लिए नक्सलवाद एक बड़ा मुद्दा है, लेकिन जिस तरह से सरकार पिछले दस साल में लगातार काम करती रही है इस समस्या से निजात पाने के लिए, उसका असर इन चुनाव में दिखाई देगा।